हेलो फ्रेंड्स, मैं निखिल आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल के ऊपर। दोस्तों आज जो ये वीडियो मैं बना रहा हूं, ये बना रहा हूं मैं निफ्टी के एनालिसिस को लेके। बहुत ही सिंपल एनालिसिस है दोस्तों, आज आपके सामने ही वो एनालिसिस मैं करके बताऊंगा क्या निफ्टी का एनालिसिस है और निफ्टी कहां तक जा सकता है। बहुत ही सिंपल है दोस्तों, तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आप जैसे कि सामने देख पा रहे हैं, ये मेरा यूट्यूब चैनल है। आप सभी लोग प्लीज जो भी ये वीडियो देखते हैं इसको जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें, ताकि मुझे आप लोगों का साथ मिलता रहे और वो साथ ही दोस्तों मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं निफ्टी का क्या एनालिसिस है। ये दोस्तों देखिए, मैंने निफ्टी का यहाँ चार्ट ओपन किया हुआ है। आ, ये ट्रेडिंग व्यू की वेबसाइट है, वहां पे निफ्टी का चार्ट मैंने ओपन कर रखा है। अब इसमें ये दो तीन जो आप देख रहे हैं ये मूविंग एवरेजेस हैं, इनको अपन अभी हाल फिलहाल यूज नहीं करेंगे, ये क्योंकि मेरा डिफॉल्ट सेटअप है तो उसमें लगे हुए हैं। अब सिंपल दोस्तों अपन जो ये इसका एनालिसिस करेंगे वो एनालिसिस अपन करेंगे सिर्फ और सिर्फ ट्रेंड लाइन के बेस पे। <clears throat> तो सबसे पहले दोस्तों लेते हैं अपन ट्रेंड लाइन। ट्रेंड लाइन में देखिए दोस्तों, निफ्टी का जो लो था वो ऑलमोस्ट मार्च के आसपास था। मार्च में इसका लो था ऑलमोस्ट 7500 के आसपास। तो वहां से ही अपन ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे और इस ट्रेंड लाइन को ऊपर अपन स्ट्रेच करके लाएंगे। कोई रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों इसमें, बहुत ही सिंपल technical analysis है। थोड़ा सा और आगे स्ट्रेच कर देता हूं उसको मैं। हम्म, ये देखिए दोस्तों, ये सिंपल मैंने इसके लो से, देन उसके बाद ये फर्स्ट पॉइंट जहां पे ट्रेंड लाइन टच हुई, देन उसके बाद ये एज ए बेस यहाँ काम कर रहा था। यहाँ देखिए इसको, ये जो मूविंग एवरेजेस है यहाँ पे इनका सपोर्ट मिला, देन ये मूविंग एवरेज के सपोर्ट पे ऊपर बढ़ता गया, देन उसके बाद यहाँ इसको ट्रेंड लाइन का और मूविंग एवरेज दोनों का सपोर्ट मिला। इसने ट्रेंड लाइन ब्रेक करी, ब्रेक करते ये वापस नीचे आया, अब ये वापस ट्रेंड लाइन की तरफ बढ़ रहा है। तो ये तो हुई दोस्तों अपनी पहली ट्रेंड लाइन। दूसरी ट्रेंड लाइन अपन यहाँ ड्रॉ करेंगे इस हाई से। ये जो हाई यहाँ आप देख रहे हैं ये ग्रीन कैंडल का जो एक ऊपर गैप अप ओपन हुई थी, इसका जो हाई है यहाँ से अपन इसका हाई देख लेते हैं, ऑलमोस्ट है नाइनटी, सॉरी ninety eight eighty nine, ninety nine ninety मान लेते हैं अपन, नाइनटी एट नाइनटी, यहाँ से ये ड्रॉ करी दोस्तों, और इसके जो हाई हैं अपन को ये हाई मिलाते हुए चलने हैं।
इसको भी मैंने आगे तक स्ट्रेच कर दिया है। ये फर्स्ट इसका कनेक्शन यहाँ आया, देन उसके बाद यहाँ पे आया और उसके बाद ये आगे, ठीक है। और तीसरी जो ट्रेंड लाइन है दोस्तों वो मैं लूंगा इस वाले हाई पॉइंट से, या आप कह सकते हैं इस लो से भी आप ले सकते हैं, वो यहाँ पे मर्ज करते हुए जाएगी इसको, सॉरी टच करते हुए जाएगी इसको। ये दोस्तों सिंपल अपन ने तीन ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है। ये जो दो ट्रेंड लाइन है दोस्तों, ये देखिए यहाँ पे एक इसका मोटा मोटा टारगेट जो आ रहा है वो आ रहा है ऑलमोस्ट 14,800 के आसपास, 14,800, 14,900। क्यों? क्योंकि अगर ये निफ्टी इस लाइन को ब्रेक किया इसने, ये जो आप देख रहे हैं ये जो लाइन अभी अपन ने यहाँ से ड्रॉ करी है, ये इसके लिए रेजिस्टेंस का काम कर रही थी। ये देखिए फर्स्ट टाइम आया नीचे आ गया, सेकंड टाइम नीचे, थर्ड टाइम नीचे, फोर्थ टाइम नीचे, फिफ्थ टाइम यहाँ थोड़ा एक कंसोलिडेशन चला, देन उसके बाद ये एक अच्छा डाउन मूव, और ये अब सिक्स टाइम जो है ये ट्राई कर रहा है और इसने अब इसको ब्रेक कर दिया है। ब्रेक करके ये ऊपर निकल चुका है। यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर कर लेते हैं चाहो तो इसको। तो दोस्तों अब देखिए इसके हिसाब से ये जो लाइन आ रही है पुरानी, जो अपन ने ये लो से ड्रॉ करी है, मार्च के लो से अपन ने ये जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है, देन उसके बाद ये अपन ने यहाँ से जो हाफ पॉइंट से ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है, ये दोनों ट्रेंड लाइन मिलके अब अगर आप देखें इसमें तो ये एक चैनल का फॉर्मेशन कर रही है। ये जो चैनल है ये, ये देखिए दोस्तों, ये चैनल का यहाँ फॉर्मेशन हो चुका है जो इन दो ट्रेंड लाइंस के बीच का चैनल है, इन दो ट्रेंड लाइंस के बीच का चैनल है। तो जब भी कोई भी दोस्तों stock है या इंडेक्स है किसी चैनल के अंदर आता है तो मोस्ट प्रोबेबली चांस ये रहता है कि वो चैनल का जो हायर पॉइंट है इस पॉइंट को आके वो जरूर से टच करेगा। तो अब अगर ये निफ्टी यहाँ से अंदर आ गया है इस चैनल के, तो ज्यादा मतलब एक काफी अच्छे और ब्राइट चांस है कि वो इस हायर पॉइंट को यहाँ से टच करेगा। आज की कैंडल से अगर अपन देखें तो आज की कैंडल से दोस्तों ये जो हाई आता है ये आता है ऑलमोस्ट 14,800 के आसपास, लेकिन क्योंकि ये एक ही कैंडल में पूरा नहीं करेगा, थोड़ा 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 कैंडल आगे बढ़ती जाएंगी, तो हाई मोस्ट प्रोबेबली दोस्तों आ सकता है 15,000, 15,100 के आसपास। ये अभी मुझे निफ्टी का इसमें टारगेट लग रहा है, निफ्टी 15,000 या 15,100 के आसपास तक जा सकता है। ये मेरा एनालिसिस दोस्तों, मैं आपको कतई नहीं कह रहा कि आप मेरा एनालिसिस पे भरोसा करिए, आप आपका एनालिसिस खुद करिए। आपको लगता है कि नहीं जो मैं आपको बता रहा हूं वो सही है, देन उसके आप हिसाब से अपना ट्रेड डिफाइन कर सकते हैं।
पहला तो हुआ दोस्तों ये अपना ट्रेंड लाइन के बेस पे एनालिसिस। अब इसको अपन हटा देते हैं, ये काफी सिंपल एनालिसिस था, ये ड्राइंग्स मैंने यहाँ रिमूव कर दी। अब दूसरा जो एनालिसिस दोस्तों अपन करेंगे वो करेंगे सिंपल फिबोनाची का। फिबोनाची में क्या होता है दोस्तों, इसका जो लास्ट हाई था जब ये मार्च में जो ये आ, काफी बड़ा नीचे गिरा निफ्टी, उसका जो लास्ट हाई था उस हाई से और उसके लो तक अपन एक ये फिबोनाची ड्रॉ करेंगे। फिबोनाची ड्रॉ करने से दोस्तों क्या होगा, अपने को ये देखिए 1.618 का जो लेवल आ रहा है वो आप यहाँ सामने देख पा रहे हैं, वो कितना है, वो आ रहा है ऑलमोस्ट 15,165 के आसपास। अपना वहां ट्रेंड लाइन से दोस्तों क्या आ रहा था, वो आ रहा था 15,100 के आसपास। तो दोनों जो लेवल्स हैं दोस्तों ऑलमोस्ट सिमिलर से लेवल हैं, पास-पास के लेवल हैं। तो पहला जो अपन ने एक एनालिसिस किया उसके चांस अब थोड़े और ब्राइट हो गए कि फिबोनाची से भी वही लेवल आ रहा है और ट्रेंड लाइन से भी वही लेवल आ रहा है। तो ये दोनों लेवल आसपास के ही हैं। तो अब अपने जो चांस है निफ्टी के ऊपर बढ़ने के, या अपने कह सकते हैं अपने जो चांस है अपने एनालिसिस के, वो थोड़े से और ज्यादा ब्राइट हैं। ये हो गया दूसरा अपना दूसरा एनालिसिस। तीसरा एनालिसिस जो दोस्तों अपन करेंगे वो करेंगे वापस चैनल बेस्ड एनालिसिस, जो अपन पहले कई स्टॉक्स में करते आए हैं। देखिए दोस्तों, अब मैं यहाँ चैनल ड्रॉ करूंगा, जो पहले निफ्टी के हाई थे उन हाईज को मिला के ये निफ्टी के दोस्तों हाई थे, इन हाईज को मिला के ये अपन ने चैनल ड्रॉ कर लिया है। अब इस चैनल के हिसाब से दोस्तों ये देखिए निफ्टी ने ये चैनल को भी ब्रेक कर दिया है और ये चैनल के बाहर जाके इसने ब्रेकआउट ऑलरेडी दे दिया है। तो जब ये चैनल का ब्रेकआउट आता है दोस्तों तो निफ्टी मतलब कोई भी जो stock है जो मूव कर रहा है वो अच्छा मूव करता है और उसका जो मूवमेंट है वो मूवमेंट अपन कैसे कैच करेंगे वो भी देखते हैं। इस चैनल जहां से अपन ने स्टार्ट किया है उसका ये एक लो पॉइंट था, स्टार्टिंग का लो पॉइंट। देन उसके बाद यही चैनल का देखिए ये मैंने एक हाई पॉइंट है, इन दोनों को ये ट्रेंड लाइन के थ्रू कनेक्ट किया और यहाँ से भी दोस्तों देखिए अपना जो टारगेट आ रहा है वो ऑलमोस्ट वही 15,000, अगर ये कैंडल आगे बढ़ता जाएगा तो यही 15,100 के आसपास वो टारगेट अपना बैठ रहा है। तो ये दोनों तीनों जो चीजें हैं दोस्तों ये मिलके अपना जो टारगेट है वो 15,000 तो डेफिनेटली बता रहे हैं कि निफ्टी जो है 15,000 आएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि एक ही दिन में बस अगली कैंडल बनेगी और ये 700 800 पॉइंट्स हैं जो पूरे कवर हो जाएंगे एक ही कैंडल के अंदर। टाइम लगेगा दोस्तों, 10 दिन लंबे लग सकते हैं, 15 दिन भी लग सकते हैं, एक महीना भी लग सकता है, लेकिन निफ्टी 15,000 जरूर आएगा और वहां से आने के बाद में देन वो अपनी डाउनवर्ड जर्नी स्टार्ट करेगा। या आप कह सकते हैं कि निफ्टी में जो करेक्शन आना है वो करेक्शन 15000 आने के बाद में ही आएगा। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और जो मैंने यहाँ पे एनालिसिस किया है निफ्टी का, बहुत ही सिंपल एनालिसिस है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कोई मैंने हार्ड वर्ड इसमें यूज नहीं किया जो आपको समझ में नहीं आए। तो आई होप ये एनालिसिस आपको पसंद आया होगा और अगर ये एनालिसिस आपको पसंद आया है दोस्तों तो अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ इसको जरूर शेयर करें। मैं निखिल अरोड़ा दोस्तों मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।